इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि sangya kise kahate hain और संज्ञा के कितने भेद होता है। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यह समझ लेते हैं कि आखिर संज्ञा कहते किसे हैं, इसका परिभाषा क्या है। तो देखिए, संज्ञा का यह परिभाषा है कि संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। sangya kise kahate hain? तो संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे में राम हो गया, राम किसी व्यक्ति का नाम हो गया। वस्तु है तो वस्तु में आप कुछ भी कह सकते हैं, कलम, किताब, पेड़ पौधा, ऐसे यह सब क्या हो गया, वस्तु हो गया। स्थान तो स्थान में पटना हो गया, दिल्ली हो गया, भारत हो गया, इस तरह से आप कुछ भी बोल सकते हैं। भाव हो गया तो भाव में आप बोल सकते हैं वह अच्छा है, खराब है, मीठा, तीखा, नरम, गरम, यह सब भाव हो गया। ठीक, तो इन सब के नाम को ही क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। अब हम यह समझते हैं कि संज्ञा के कितने भेद होता है। तो देखिए, संज्ञा के मुख्य रूप से पांच भेद होता है। कितने भेद होता है? तो संज्ञा के मुख्य रूप से पांच भेद होता है। पहला होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा होता है jativachak sangya, तीसरा होता है samuhvachak sangya, और चौथा होता है द्रव्यवाचक संज्ञा, और पांचवा होता है भाववाचक संज्ञा। अब हम एक एक करके इन सभी को थोड़ा सा अच्छा से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम यह समझते हैं कि व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है और इसमें क्या-क्या आता है। तो देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा तो जिस संज्ञा से किसी खास व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि का बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहेंगे। जैसे कि देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएगा पटना। यदि मैं पटना कह रहा हूँ, पटना हो गया, इससे केवल पटना का ही बोध हो रहा है, इसके अलावा किसी अन्य जगह का बोध नहीं हो रहा है, इसलिए यह व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। उसी तरह से यदि मैं कहूँ कि राम या फिर मैं कहूँ श्याम, मैं बोलूँ राम, तो राम शब्द से जो व्यक्ति राम नाम का है केवल उसी का बोध होता है। तो इस तरह के जो भी संज्ञा होता है ना, जो किसी स्पेशल व्यक्ति के हो या फिर स्थान के बारे में हो या फिर किसी वस्तु के बारे में हो, तो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहेंगे। उसके बाद दूसरा है jativachak sangya। यह क्या है? तो वैसी संज्ञा है ना जिससे कि उसके पूरे के पूरे जाति का बोध हो जाए। जैसे कि समझिएगा, देखिए मैं बोल रहा हूँ गाय, अब यह जो गाय है ना, अब गाय से किसी एक गाय का बोध नहीं हो रहा है, बल्कि इस धरती पर जितने भी गाय है ना, सबके बारे में हमें मालूम चल जा रहा है, ठीक। इसलिए यह गाय जो है जातिवाचक संज्ञा, इसके अंतर्गत और भी शब्द आ जाएगा, जैसे कि आदमी हो गया तो आदमी से भी पूरे आदमी का बोध हो जाएगा, औरत, लड़का, लड़की। उसी तरह से हम कुछ भी कह सकते हैं। यदि हम कलम बोलूं तो कलम से भी सभी कलम का बोध हो जाएगा। यदि मैं वहीं पर बोल दूं कि रेड कलम, तो फिर वह व्यक्तिवाचक हो जाएगा, और छोटा कलम बोलूं तो जातिवाचक हो जाएगा। यदि मैं गाय बोल रहा हूं तो जातिवाचक संज्ञा, वहीं मैं बोल दूं कि काली गाय, तो वह हो जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा में, क्योंकि वह एक स्पेशल के बारे में हो जा रहा है, ठीक। अब देखिए इसके बाद अगला है समूहवाचक संज्ञा। यह क्या है? तो इसमें वैसी संज्ञा आता है जिसमें किसी एक का बोध न होकर या फिर किसी जाति का बोध न होकर पूरे के पूरे समूह का बोध होता है। जैसे कि भीड़ हो गया, तो भीड़ में किसी एक जाति या फिर कोई एक व्यक्ति नहीं होता, उसमें समूह होता है। उसी तरह से झुंड हो गया, स्टूडेंट हो गया, इसमें लड़का लड़की सब होगा, ठीक। उसी तरह से सभा हो गया, ये सब क्या है? यह सब समूहवाचक संज्ञा है। उसके बाद है अगला द्रव्यवाचक संज्ञा। यह क्या है? इसमें वैसी संज्ञा आती है जिसे हम माप सकते हैं या फिर तौल सकते हैं, लेकिन गिन नहीं सकते हैं। जैसे कि चावल हो गया, आटा हो गया, तेल हो गया, पानी हो गया, यह सब द्रव्यवाचक संज्ञा में आएगा, क्योंकि वैसी संज्ञा इसमें आता है जिसे हम माप या तौल सकते हैं। इसके बाद अगला है भाववाचक संज्ञा। तो इसमें क्या आएगा? तो इसमें वैसी संज्ञा आती है जिसे हम छू या देख नहीं सकते हैं, केवल महसूस कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी भाव हो गया, जैसे कि अच्छा हो गया, खराब हो गया, बुरा हो गया, तीखा हो गया, गर्म हो गया, ठंडा हो गया, सब भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है।